आप लोग सब बहुत बहुत ठीक होंगे। दोस्तों, आज की इस न्यू वीडियो में हम आपको वेलकम करते हैं। दोस्तों, आज का जो हमारा टॉपिक है बड़ा इंटरेस्टिंग है। काफ़ी कुछ आपको सीखने को मिलेगा कि आप, जब आपकी कैट जो है किटन डिलीवर करने है तो उस वक्त आपको क्या क्या स्टेप्स हैं जो आपको उठाने चाहिए और बाद में क्या स्टेप है जो आपको उठाने चाहिए। तो वीडियो को एंड तक लाजमी देखिएगा, काफ़ी इन्फॉर्मेशन आपको मिलने वाली है। तो दोस्तों, मेरी कैट ने बच्चे दिए, अल्हम्दुलिल्लाह सात बच्चे दिए हैं और सात के साथ ज़िंदा हैं, कोई उनमें से मरा नहीं है। तो तो दोस्तों, मुझे जब पता चल चुका था कि मेरी कैट बच्चे देने वाली है तो मैंने एक बॉक्स अरेंज करके पहले ही रख चुका था जिसके अंदर मैं उनको रख सकूं। और दूसरी चीज़ ये थी उसके लिए मतलब एक सेपरेट जगह, प्रॉपर कपड़ा वपड़ा बिछा के, क्योंकि नॉर्मली सर्दी हैं तो उसको हीट की भी ज़रूरत पड़ेगी, क्योंकि आपने एक जगह प्रोवाइड करनी है। अगर अगर आप ऐसा ये नहीं करेंगे तो इन केस वो किसी छुप के कहीं बच्चे दे सकती है, ऐसी जगह जहां आप इजीली पहुंच नहीं सकें। तो ये एक आपके लिए मुश्किल होगी, पेटी के अंदर या सोफ़े के नीचे या बेड के नीचे कोई ऐसी जगह भी बच्चे दे सकती है। तो आपने उसको पहले एक जगह प्रोवाइड करनी जहाँ वो इजीली बच्चे दे सके। तो इसी चीज़ इसी चीज़ को मद्देनज़र रखते मैंने प्रॉपर एक अरेंजमेंट पहले से करके रख चुका था। जब वो बच्चे देने वाली थी तो उसने काफ़ी पुकारना शुरू कर दिया कि मेरे पास आना, कि मतलब मुझे चलो मेरे पास बैठो। तो तकरीबन उसने रात के ग्यारह बजे बच्चे देने स्टार्ट किए थे, सुबह फजर तक वो उसने तकरीबन सात के सात बच्चे दे दिए। और बच्चे देने के बाद मैंने ये नोटिस किया कि उनको फ़ीड करने में काफ़ी मुश्किलात पेश आ रही है। तो मैंने ये एक स्टेप ये किया कि उनके जो निप्पल के आसपास के जो बाल हैं वो थोड़े साफ़ कर दिए ताकि Kittens को जो है फ़ीड करने में आसानी रहे। और जो कैट के जो खान खाना था वो मैंने उसी के पास रख दिया और जो मतलब ताकि उसको कहीं जाना ना पड़े, वो अपना जब उसको भूख लगे, उसको ज़रूरत हो तो वो अपना यहीं पास में खा सके। और देख सकते हैं माशाल्लाह से जो Kittens हैं उनने फ़ीड करना भी अल्हम्दुलिल्लाह स्टार्ट कर लिया है। और मतलब एक खुशी मिली है कि मतलब जो मैंने स्टेप उठाए थे वो एक कामयाब स्टेप हो गए। अच्छा, आप इनके कलर देख सकते हैं, सात किटन है। और ये मेरी जो कैट है ये क्रॉस ब्रीड थी, तो तकरीबन सात किटन है, दो ग्रे हैं, दो वाइट हैं, एक मल्टी कलर है और और देख सकते हैं तीन ब्लैक है। तो ये मुझे तो अंदाज़ा नहीं रहा कि ये मतलब बाहर किसी बिल्ले के साथ जाके इसे मेटिंग कर ली थी। तो जिसके बाद जो इसकी इनके बच्चे थे वो आप देख सकते हैं क्रॉस हैं। तो ये बच्चे मैं किसी को भी एडॉप्शन के लिए दे दूँगा। जो भी अगर मुझसे कांटेक्ट करता है तो ये Kittens अवेलेबल हैं, वो एडॉप्शन के लिए ले सकता है। ये इनकी पंद्रह दिन के बाद की वीडियो है, पंद्रह दिन का देख सकते हैं माशाल्लाह से ये अपनी इन्होंने चलना फिरना स्टार्ट कर लिया है। और जो इनकी mother हैं वो जब इनके पास नहीं हो तो वो अपना इन्होंने अपना शोर करना स्टार्ट कर दिया है कि आओ मुझे, हमें भूख लग रही है, हमारे पास आओ। और मतलब इनकी जो mother हैं वो इनके आसपास ही आसपास ही रहती हैं कि मतलब केयर करना, बहुत अच्छे से केयर करना। और कोई भी बच्चा ऐसा नहीं है जो मतलब इसमें से मरा हो। अभी ये देखें दरवाज़ा खोल लिए कि मुझे बाहर जाना है और हर बच्चों को बच्चों को भी बाहर लेके जाना है। पर मैंने दरवाज़ा बंद करके रखा है कि नहीं यार, क्योंकि मेरे पास दूसरी और भी Cats मौजूद हैं। मैं नहीं चाह रहा कि मतलब ये बाहर जाएं और फिर आप ज़ाहिर सी बात है जब इनके बच्चों को कोई दूसरी cat आके पास आएगी तो ये mother जो है वो एक थोड़ा एग्रेसिव हो जाएगी, तो इनके लड़ने के चांसेस, इसलिए मैंने अंदर ही दरवाज़ा बंद करके इन लोग को रखा है कि दूसरी Cats के पास ना जा सके। तो ये अभी ये यहीं बैठे हैं। अब मैं इसको यही कह रहा हूँ कि आपने यहीं रहना है। और देखें माशाल्लाह से इन्होंने यहीं अपना बच्चों को यहीं बैठ के फीडिंग करना भी स्टार्ट कर लिया। और बच्चे माशाल्लाह से एक्टिव हो चुके हैं। अब बीस दिन के ये बच्चे हैं। तो आपने कभी भी अगर किसी को एडॉप्शन के लिए देना हो तो एटलीस्ट आपने फोर्टी डेज़ तक के अपने पास रखें, forty to forty five days उनको mother फीड पे रखें। उसके बाद आप उनको आहिस्ता आहिस्ता जो है ना वो सेल्फ फीड पे लेकर आते रहें और फिर आप एडॉप्शन के लिए किसी को दे दें। तो दोस्तों उम्मीद है आप लोग को आज की ये वीडियो बहुत पसंद आई होगी। और मेरी दूसरी cat है जो भी ऑलमोस्ट डिलीवर करने वाली Kittens, तो एक नई वीडियो के साथ आपके साथ मिलेंगे। ओके, thank you, अल्लाह हाफिज़।